हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे नो यूज ऑफ द, और द आपको मालूम है Articles है। Articles ए एन द को कहते हैं। Articles दो प्रकार के होते हैं, डिफिनिट और इंडिफिनिट। इंडिफिनिट आपका ए एन और डिफिनिट द को बोलते हैं, जो कि आपको बिल्कुल मालूम है। तो आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे नो यूज ऑफ द, यानी कि द का यूज कहाँ कहाँ नहीं होता है। तो टॉप एट पॉइंट्स की बात करेंगे इस वीडियो में, जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नो यूज ऑफ द, और द आपका है डिफिनिट आर्टिकल। देखिए, पहला आपका है पिक्स ऑफ माउंटेन, यानी कि पर्वत के चोटियों के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। पहला पॉइंट आपका पिक्स ऑफ माउंटेन, पर्वत के चोटियों के नाम के पहले। तो देखिए, चोटी बहुत सारा है, जिसका मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूं, माउंट। जिसमें माउंट लगा होगा उसके पहले यदि द का यूज होगा तो वो आपका बिल्कुल गलत है। ये ट्रिक आप याद रखिएगा, क्या? माउंट। एग्जाम्पल्स को समझते हैं। द माउंट एवरेस्ट, देखिए माउंट के पहले द आ गया, बिल्कुल गलत। तो सही कैसे होगा? माउंट एवरेस्ट। उसी तरह से माउंट आबू, यदि माउंट आबू के पहले द यदि लगा हुआ है तो आपका बिल्कुल गलत है। तो ट्रिक में क्या याद रखिएगा? माउंट। उसके बाद नंदा देवी, अन्नपूर्णा, तो ये आपका हो गया पर्वत के चोटियों के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। और माउंट आप याद रखिएगा एक ट्रिक के रूप में। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। तो आपको मालूम है कि नदियों के नाम के पहले द का प्रयोग होता है, लेकिन जब किसी नदी के नाम के साथ उस शहर का नाम जुड़ा हो जो उस पर स्थित है, तो उस नदी के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। दूसरा पॉइंट को बढ़िया से समझते हैं। जब किसी नदी के नाम के साथ उस शहर का नाम जुड़ा हो जो उस पर स्थित है, तो उस नदी के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। किंगस्टन ऑन द टेम्स, देखिए टेम्स नदी आपका है, किंगस्टन आपका शहर है, तो टेम्स के पहले द का यूज हुआ है, इसलिए बिल्कुल गलत है। तो सही क्या होगा? किंगस्टन ऑन टेम्स, ये आपका सही है। नेक्स्ट बात करें न्यू कैस्टल अपॉन द टाइन, तो देखिए ये भी आपका गलत है, क्योंकि टाइन जो आपका क्या है वो नदी है, इसके पहले द का यूज नहीं होगा। तीसरा आपका है हडसन बे, यानी कि हडसन की खाड़ी के पहले द का प्रयोग नहीं होगा। देखिए यही एक ऐसा खाड़ी है जिसके पहले द का प्रयोग नहीं होता है, हडसन बे याद रखिएगा। बाकी आपके जितने भी खाड़ी होंगे उसके पहले द का प्रयोग होता है। तो हडसन बे याद रखिएगा, हडसन की खाड़ी के पहले द का प्रयोग नहीं होगा। ये इंपॉर्टेंट खाड़ी आपका है हडसन बे।
बात करें फोर नंबर की, तो आपको मालूम है कि द्वीपों के नाम के पहले द का प्रयोग होगा, लेकिन चार द्वीप ऐसे हैं जिसके पहले द का यूज बिल्कुल नहीं होगा। उसका मैं ट्रिक बता रहा हूँ, जे एस एस सी, आप याद रखिएगा जे एस एस सी, तो वो चार द्वीप का नाम आप सुनिएगा आपको याद हो जाएगा। जे से जावा, एस से सुमात्रा, ए से सिसली और सी से आपका सिलोन। चार द्वीप का नाम आप याद रखिएगा, कौन कौन? जावा, सुमात्रा, सिसली, सिलोन। ये चार द्वीप ऐसे हैं जिसके पहले द का यूज नहीं होगा, बाकी जितने भी आपके द्वीप होंगे उसके पहले द का यूज होगा। तो चार द्वीप कौन कौन? Java, Sumatra, Sicily, Ceylon. Java, Sumatra, Sicily, Ceylon, ये चार द्वीप याद रखिएगा। हडसन की खाड़ी जिसके पहले द का प्रयोग नहीं होगा, एक ही ऐसा खाड़ी है जिसके पहले द का यूज नहीं होगा। चार द्वीप आपको याद हो गया, कौन कौन? Java, Sumatra, Sicily, Ceylon. Next point की बात करें तो धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले द का यूज होगा, बिल्कुल आपको मालूम है, लेकिन धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले लेखक के नाम का प्रयोग होने पर धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है, ये पॉइंट आप याद रखिएगा। धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले लेखक के नाम, एग्जाम्पल्स को समझते हैं। वाल्मीकि's द रामायणा, बिल्कुल गलत, क्योंकि रामायण के पहले द का यूज हो गया, तो यहाँ पे आपका गलत हो गया, क्योंकि रूल्स क्या है आपका, धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले, तो धार्मिक ग्रंथ आपका रामायण हुआ, उसके पहले द का यूज नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर लेखक का नाम है। यदि लेखक का नाम नहीं होता तो आपका बिल्कुल सही हो जाता। तो सही क्या होगा? वाल्मीकि's रामायण। छह नंबर आपका पॉइंट है जो कि आपको बिल्कुल मालूम है, दिशाओं के नाम के पहले द का यूज होगा, लेकिन दिशाओं के नाम से किसी स्थान विशेष का नाम स्टार्ट हो तो उस विशेष नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। एग्जाम्पल्स को समझते हैं। द वेस्ट बंगाल बिल्कुल गलत, क्योंकि देखिए ये कोई आपका डायरेक्शन नहीं है, ये किसी स्थान विशेष की बात है, तो सही क्या होगा? West Bengal. The South Korea बिल्कुल गलत, क्योंकि स्थान विशेष का नाम है, तो सही क्या होगा? South Korea. नेक्स्ट पॉइंट की बात करें सेवन नंबर, वाद्य यंत्र। देखिए जब बजाने की बात हो या साधारण वाक्य जैसे यंत्र की हो तो आप द का यूज कीजिएगा। पहले इसको बढ़िया से समझिए, वाद्य यंत्र जब बात बजाने की हो या साधारण वाक्य हो, लेकिन जब बात खरीदने, बेचने और देखने की हो तो द का प्रयोग नहीं होता है। जब बात खरीदने, बेचने और देखने की हो, ये पॉइंट अच्छी तरह से समझिएगा। जब बात खरीदने, बेचने और देखने की हो, एग्जाम्पल्स को समझिएगा बढ़िया से।
Raju can not play the piano. देखिए बिल्कुल सही है, क्योंकि प्ले मीन्स बजाना होता है, और जब बात बजाने की यह रहेगा कि पियानो एक वाद्य यंत्र है, साधारण वाक्य, तो आपका द का यूज होगा। लेकिन जैसे ही खरीदने की बात होगी, he has bought the piano, तो आपका गलत हो गया। सही क्या होगा? He has bought a piano. Next बात करें पॉइंट नंबर एट की, तो रोमन फिगर्स के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। रोमन फिगर्स आपको मालूम है, जैसे देखिए किंग जॉर्ज the five, ये आपका गलत है क्योंकि रोमन फिगर्स के पहले द का प्रयोग आपका नहीं होगा, तो किंग जॉर्ज आपका सही है। तो ये आपके हो गए eight points. No use of the, the का यूज नहीं होता है। पहला आपका पर्वत के चोटियों के नामों के पहले द का यूज नहीं होगा, ट्रिक में आप माउंट याद रखिएगा। दूसरा है कि जब किसी नदी के नाम के साथ उस शहर का नाम जुड़ा हो जो उस पर स्थित है, तो उस नदी के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। किंगस्टन ऑन द टेम्स बिल्कुल गलत, किंगस्टन ऑन टेम्स बिल्कुल सही। नेक्स्ट आपका पॉइंट था कि हडसन की खाड़ी एकमात्र खाड़ी जिसके पहले द का प्रयोग नहीं होता है, उसका नाम क्या है? हडसन बे। चौथा पॉइंट, कुछ खास द्वीप जावा, सुमात्रा, सिसली, सिलोन, ये चार द्वीप ऐसे हैं जिसके पहले द का प्रयोग नहीं होगा। Java, Sumatra, Sicily, Ceylon, Java, Sumatra, Sicily, Ceylon. पांचवा पॉइंट, धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले लेखक के नाम का प्रयोग होने पर धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। पांचवा पॉइंट, धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले लेखक के नाम, यदि लेखक का नाम होगा तो धार्मिक ग्रंथ के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होगा। आप बिल्कुल याद कर जाइए कि धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले लेखक के नाम का प्रयोग होने पर धार्मिक ग्रंथों के नाम के पहले द का प्रयोग नहीं होता है। नेक्स्ट है कि दिशाओं के नाम के पहले तो भाई होता है, लेकिन किसी स्थान विशेष का नाम दे दिया जाए तो उसके पहले द का यूज नहीं होगा। द वेस्ट बंगाल बिल्कुल गलत, वेस्ट बंगाल सही। वाद्य यंत्रों की बात करें, बजाने की बात या साधारण वाक्य, तो द का यूज कीजिएगा, लेकिन जब बात खरीदने, बेचने और देखने की हो तो द का यूज नहीं करना है। रोमन्स फिगर के पहले द का प्रयोग नहीं होगा। तो ये जो पॉइंट्स हैं, टॉप एट पॉइंट्स, आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और यदि चैनल पर पहली बार आप यदि होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, धन्यवाद।